सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhana gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
बगैर भाव के किया हुआ कोई भी कार्य भगवत दृष्टि में शून्य माना जाता है। आप कभी कोई भी कार्य करें भगवान के लिए तो मेरा एक विशेष निवेदन आप सबसे है, मन में भाव आया है कि हमें भगवान के लिए ये कार्य करना है, अपनी प्रसन्नता के लिए ऐसा कार्य करना है, तो प्यारे भाव से करना, श्रद्धा से करना, प्रेम से करना, दिल खोल के करना। बोलो राधे राधे। क्योंकि जो कार्य आप प्रसन्नता से करेंगे निश्चित है कि वो कार्य सिद्ध होगा। जिस कार्य को आप दिल से करेंगे निश्चित मानना प्रभु की कृपा प्राप्त होगी। लेकिन भगवत कार्य में अगर आप विचार करते हैं तो समझ लेना कि भूल कर रहे हैं। अपने लिए हम कभी विचार नहीं करते। हमें ये कपड़ा खरीदना है तो खरीदना है, हमें ये चीज पहननी है, कितनी भी कीमती क्यों ना हो हम जरूर पहनेंगे। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जब जब हम कोई भगवत कार्य करने का संकल्प लेते हैं तो विचार करते हैं। साहब निवेदन है मेरा, विचार नहीं करना है। किस लिए विचार करते हो? परमात्मा ने दिया है और इसीलिए दिया है कि बेटा हमारी सेवा में लगाओ, अपना भी पालन पोषण करो, घर गृहस्थी चलाओ, और जब जब अवसर लग जाए तो जैसे अपने लिए कार्यक्रम करते हो हमारे लिए महोत्सव करो। बोलो राधे राधे। दिल खोल के करो, प्रेम से करो, श्रद्धा से करो और प्रसन्नता का अनुभव करते हुए करो। क्योंकि भगवत कार्य में बिल्कुल ये गुंजाइश नहीं है कि आप विचार करें। भगवत कार्य में ये कोई गुंजाइश नहीं है कि आपका हृदय अंदर से परेशान हो रहा है और हम लगे हैं, ऐसा नहीं। क्योंकि कारण है उसका। अगर आप परेशान होकर के कोई भगवत कार्य कर रहे हैं तो उसका फल आपको प्राप्त नहीं होगा। कार्य तो करना ही है और प्रसन्नता से करो तो ज्यादा अच्छा है कि नहीं। जैसे एक छोटा सा उदाहरण, माताएं घर में भोजन बनाएं और प्रसन्नता से ना बनाएं तो वो भोजन भी पचता नहीं है। हाँ, अरे कोई छोटी मोटी बात हो जाए तो गुस्सा खाने पे क्यों निकालो भाई, हैं? रसोई में ही पूरे गुस्सा, आटा लगाते हो, हो सकता थाली फेंक दें, कुछ पता नहीं है, लगा गुस्सा आ गई तो है ना, ऐसा नहीं करना चाहिए। अरे कोई बात हो जाए उसको वहीं ख़त्म करो, क्योंकि जब भोजन बनाने का समय आए, क्योंकि प्रभु के लिए भोग बना रही हैं, प्रसन्नता का अनुभव करके, टेंशन नहीं होनी चाहिए उस समय। जब रसोई के अंदर है तो बिल्कुल टेंशन फ्री होके, एकदम मस्त होके, प्रसन्नता से, आप प्रसन्नता से और उनका ध्यान चिंतन करके बनाओ, कितना आनंद आता है। उसी प्रकार भगवान के लिए भी कोई कार्य आप करें, मगन होकर के करो, प्रसन्न होकर करो। दान की महिमा, जैसे कोई दान भी करता है ना, तो प्रसन्नता से करो। आप पर जितनी व्यवस्था है, जितनी श्रद्धा है, उतना ही करो, लेकिन उतना करो पर प्रसन्नता से तो करो। कई बार होता है, अच्छा प्रयास की बात है कि कई बार हमने देखा लोग दान का अनाउंसमेंट कहीं होता हो तो फिर थोड़ी उमंग तो आई जाती है। अगले ने दिया पाँच सौ, उसने सुना सब उसका नाम पाँच सौ में, तो हम एक हज़ार जरूर देंगे। और वो एक हज़ार रुपये लेके आया और उसने, महाराज जी हमारा नाम बोल दो, हो गया। अब एक हज़ार दे तो दिए, लेकिन जब पीछे कुर्सी पे जाके बैठ गया, अब बैठे बैठे विचार कर रहा है, सात दिन की कथा है, सौ सौ रुपये भी चढ़ाता तो सात सौ ही तो होते, तीन सौ बचते। हाँ, हजार दे दिए, हजार चढ़ा दिए। अब दे तो गया, लेकिन विचार कर रहा है बैठ के कि ये आप ज्यादा निकल गया, आप इतना नहीं करना था उतना, लेकिन ज्यादा निकल गया। अब निकल गया, फिर विचार भी कर रहा है, क्षमा चाहूंगा आपका वो दान दान नहीं रहा। विचार नहीं करना है, जो निकल गया कृपा उनकी। हम तो कहते भगवान निकलवाते रहें। एक जगह अगर पानी भी इकट्ठा हो जाता है ना, एक जगह भरा हो गड्ढे में, तो वो भी कहीं ना कहीं दूषित हो जाता है, गंदा हो जाता है। एक जगह ठहरा हुआ पानी हमेशा लगभग गंदा ही मिलता है, लेकिन जो पानी बह रहा है, तालाब का पानी गंदा क्यों हो जाता है? एक जगह भरा है। नदी का पानी गंदा क्यों नहीं होता? क्योंकि वो बह रहा है। इसलिए जब भंडार भरा है और जब लगे कि अब ओवर हो रहा है, तो अच्छा है कि उसको भगवान की ओर मोड़ दो। और जब धन भगवान की ओर मुड़ जाए तो प्रसन्नता का अनुभव करो कि हमें प्रभु ने इस लायक तो समझा है, इस काबिल तो समझा है कि हमें सेवा दी है भगवान ने।
और एक बात और समझना, सेवा का भाव, दान का भाव इनकी कृपा से ही आता है। पैसे वाले बहुत हैं संसार में, लेकिन हर कोई भागवत कथा करवाए, हर कोई भागवत कथा से जुड़ जाए, या हर कोई सेवा आकर के वृंदावन में दे, ऐसा नहीं है। सेवा भी ठाकुर जी उसी से लेते हैं जिसे अपना कुछ समझते हैं। प्रेम से कहो राधे राधे। हाँ, सबकी सेवा भी ठाकुर जी स्वीकार नहीं करते, सेवा उसी की लेंगे जिसे वो अपना समझेंगे।